हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं दीपक कुमार स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने ही चैनल Invest For Wealth में। दोस्तों इस चैनल पे आज मैं लेके आया हूं trident और Trident Texofab लिमिटेड के बारे में। देखिए बहुत सारे हमारे व्यूअर्स हैं जो कंफ्यूजन है उनको कि trident और Trident Texofab में मतलब अगर डिफरेंट है तो क्या है, और कई लोगों को ऐसा लगता है कि ये trident की ही सब्सिडरी है। तो बिल्कुल क्लियर करूँगा आज इस वीडियो में आपसे, आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। और साथ ही साथ अगर आपके पास Trident Texofab का शेयर पड़ा हुआ है या trident का शेयर पड़ा है तो भी आपके लिए ये वीडियो बहुत ज़्यादा अर्जेंट है। तो आप अगर आप दोनों में से किसी के भी शेयर होल्डर हो या दोनों के ही हो तो ये वीडियो पूरे एंड तक देखिएगा, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है आपके लिए, क्योंकि बहुत सारे न्यूज़ हैं और दोनों ही ASM list में है शेयर, तो बात तो बहुत गहरी हो जाने वाली है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लेकिन स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो भैया एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बगल में घंटी बनी हुई है, बेल आइकन को उसको हिट कर लीजिए ताकि आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहे। अगर आपने अभी तक पेनी शेयर्स वाले वीडियो नहीं देखे हमारे तो आई बटन में फटाफट जाके उसको भी देख लीजिएगा इस वीडियो को पूरा देखने के बाद। चलिए वीडियो को स्टार्ट करेंगे। अगर डीमैट अकाउंट ओपन करवाना चाहते हो तो अपस्टॉक या एंजल ब्रोकिंग से तो हमारा डीमैट अकाउंट ओपन करवाने का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ से जाके आप डीमैट अकाउंट ओपन करवाओ। और उसके बाद व्हाट्सअप का नंबर भी मेरा है, व्हाट्सअप पे मुझे पिंग करो, मैं आपको अपने पेड ग्रुप में ऐड कर लूँगा। तो यहाँ पे Trident Texofab लिमिटेड का प्राइस लगा हुआ है 27 रुपये। अगर trident का भाव यहाँ पे हम देखते हैं तो आपको यहाँ पे नज़र आएगा, मैं लगा लेता हूँ। हाँ, trident का प्राइस अगर आप देखोगे यहाँ पे तो देखिए यहाँ पे 14 रुपये 15 पैसे नज़र आ रहा है हमें, और लगातार डिक्लाइनिंग पैटर्न बनता हुआ नज़र आ रहा है। चलिए वेट करते हैं और क्या बनता है समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले Trident Texofab के बारे में थोड़ी बातें जान लीजिए। Trident Texofab जो है और trident जो है दोनों बिल्कुल ही अलग कंपनीज हैं, ठीक है ना, दोनों बिल्कुल ही अलग कंपनीज है। जी हाँ, बिल्कुल अलग कंपनीज है। Trident ग्रुप का वेबसाइट आपके सामने यहाँ पे खुला हुआ है, आप देख पा रहे हैं। इनका बहुत सारा सेक्टर है, लेकिन ये जो है इनका अलग ही है। यहाँ पे इनका home textile, yarn, paper, chemical, energy, बहुत सारे सेक्टर में इनका काम है। और आपको भी पता है कुछ ही दिन पहले पेटेंट भी इन्होंने करवा लिया है एक प्रोडक्ट, तो वो भी हम डिस्कस करेंगे इसमें। और वहीं अगर हम Trident Texofab के बारे में बात करें ना, तो ये फैब्रिक का काम है, जैसे कि नाम से ही समझ में आ रहा है, टेक्सटाइल फैब है ना। तो यहाँ पे देखिए कर्टन्स, इनका प्रोडक्ट्स क्या क्या है, कर्टन्स, कुशन कवर्स, और यहाँ पे शावर कर्टन, क्विटिल सेट, पता नहीं क्या है, जो भी है ये सब तो पता ही नहीं यार मुझे। बेडशीट है, लॉन्ड्री बास्केट है, और ऑल ओवर बहुत मतलब इनका काफ़ी कुछ यहाँ पर हमें नज़र आ रहा है। तो मेन जो इनका काम है कर्टन्स वगैरह का है, पर्दों का काम ज़्यादा इनका नज़र आ रहा है, तो कर्टन्स वगैरह का काम है। और तो यहाँ पे अगर आप देखोगे ना इनके, ये देखिए आपको सामने बहुत कुछ है नज़र आ रहा है। तो आप इनकी वेबसाइट पर अगर जाओगे, अबाउट अस जाओगे, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर में देखोगे तो आपको बहुत कुछ यहाँ पर मिल जाएगा, ठीक है ना। यहाँ पर देखिए हार्दिक जिगिश कुमार देसाई, ठीक है। तो मार्केट कैप के लिए जैसे अगर देखें Trident Texofab को तो 27.2 करोड़ का मार्केट कैप नज़र आ रहा है। करंट प्राइस 27 रुपये नज़र आ रहा है। अगर हाई देखते हैं तो 49 रुपये तक गया है और लो देखते हैं तो 24 रुपये तक गया है। इंडिया बेस्ड कंपनी है ये। स्टॉक का पी अगर देखते हैं ना तो 105 का पी, तो स्टॉक का पी 105 नज़र आ रहा है। आरओसी अगर देखें तो 13.5% का नज़र आ रहा है। आरओई 10% के अराउंड का। फेस वैल्यू शेयर का 10 रुपये है। प्रमोटर्स की होल्डिंग बहुत ज़बरदस्त नज़र आ रही है, 70% प्रमोटर्स की होल्डिंग और एक भी शेयर प्लेज नहीं नज़र आ रहा है। एंड अगर डेट की बात करें तो 25 करोड़ का सिर्फ डेट नज़र आ रहा है। तो यहाँ पर अगर आप क्वार्टरली इनके रिजल्ट्स देखते हो ना तो आपको यहाँ पे सेल्स नज़र आएगा कि सितंबर में इनका काफ़ी सेल्स निकला है और हो सकता है अभी जो दिसंबर का रिजल्ट आएगा उसमें भी सेल्स अच्छा खासा नज़र आएगा। तो सितंबर में इन्होंने 14 लाख का प्रॉफिट बनाया है, जबकि पिछले क्वार्टर में जून में इन्होंने 50 लाख का लॉस किया था। तो मतलब लाखों में ही इनका गेम है, करोड़ में तक गेम नहीं पहुंचता। अगर आप देखोगे 2018 से ही छोटी सी एक कंपनी है और अपना काम काज चलाती हुई नज़र आ रही है, जो कि अच्छा इनका रेशोज़ वगैरह अच्छे नज़र आ रहे हैं। बैलेंस शीट में अगर आप देखोगे यहाँ पर इनके पास रिजर्व अप्रॉक्स 1 करोड़ तीसरे के लाख 1 करोड़ 40 लाख का अराउंड का रिजर्व पड़ा हुआ है। 25 करोड़ का कंपनी पे कर्जा नज़र आ रहा है, ठीक है। कंपनी का मार्केट कैप 27 करोड़ और 25 करोड़ का कर्जा कंपनी पे नज़र आ रहा है। शेयर होल्डिंग पैटर्न अगर आप देखते हो तो 70% का, जैसे कि पहले बताया कि शेयर होल्डिंग पैटर्न में 70% का होल्डिंग प्रमोटर्स के पास है और बाकी के पब्लिक के पास है, जिसमें से कुछ बड़े लोग भी शामिल हैं। कोई भी शेयर इनके प्लेज नहीं है। तो देखिए अब यहाँ पे आपको डिसाइड करना है कि क्या करना है। वैसे Trident Texofab के लिहाजे से मैं अगर उसको देख के कहूँ तो आप लंबे समय के लिए शेयर को होल्ड कर सकते हैं। कर्टन्स वगैरह की डिमांड्स तो रहती ही रहती हैं और आगे और भी ज़्यादा रहने वाली है, ठीक है। तो Trident लिमिटेड पे अगर हम बात करें तो Trident लिमिटेड हमने बहुत नीचे के प्राइस से सजेस्ट किया हुआ है, बहुत नीचे के प्राइस से हमारे जो यूट्यूब चैनल पे। अगर आप यूट्यूब चैनल पे लगातार हमारी वीडियोस देखते हैं तो आपको पता होगा Trident लिमिटेड काफ़ी अच्छा लगता है मुझे और मैंने खुद होल्ड करके रखा है। तो अगर इसकी फंडामेंटल्स आप सबके सामने मैं पेश करूं तो ये ओपन हो गया। यहाँ देखिए 7,211 करोड़ का मार्केट कैप नज़र आ रहा है। उससे भी ज़्यादा शानदार शेयर होल्डिंग पैटर्न 74% की होल्डिंग कंपनी के पास है। और कंपनी पे डेट अगर देखें तो 895 करोड़ का डेट नज़र आ रहा है। टेरी टावल में माहिर कंपनी अपने डेट को रिड्यूस कर रही है, प्रमोटर्स अपने होल्डिंग को इंक्रीज़ किया है लास्ट क्वार्टर में भी। और यहाँ पर अगर आप देखोगे तो बढ़िया इन्होंने डिविडेंड यील्ड नहीं डिविडेंड पे आउट अगर आप देखो तो 40% से ज़्यादा का डिविडेंड पे आउट नज़र आ रहा है इनका। कंपनी अच्छा खासा प्रॉफिट बना रही है और इस बार इन्होंने अगर आप देखोगे तो सेल्स में भी अच्छा खासा इनका इंक्रीज हुआ और प्रॉफिट भी इन्होंने बढ़िया दर्ज किया है पिछले क्वार्टर से। तो 112 करोड़ का इस बार प्रॉफिट इन्होंने दर्ज किया है। दिसंबर का क्वार्टर रिजल्ट आ गया है। तो मतलब उस छोटे trident से ये trident मुझे ज़्यादा अच्छा लग रहा है और मैं इसको ज़्यादा रिकमेंड करूँगा। आप अगर उसको लेने के चक्कर में है तो मैं कहूँगा उसको ना लेके इसको ले लीजिए। 14 रुपये का कंपनी भी सस्ता है, कंपनी अच्छी भी है, अच्छे वैल्यूएशन पे आपको मिल रही है। तो कुल मिला जुला के ये आपको लंबा प्रॉफिट दे सकता है। यहाँ पे देखिए इसका बुक वैल्यू भी 6 रुपये 29 पैसे है, जो कि अभी अपने डबल रेट पे आपको मिल रहा है, लेकिन फिर भी कंपनी आपको बहुत बढ़िया प्रॉफिट दे सकता है। तो मैं होप करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी है। इन दोनों के कंपेयर में मैं हमेशा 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 trident लिमिटेड को ही चुनूंगा। हाँ, पेटेंट वाली बात मैंने बताई नहीं आपको। देखिए trident लिमिटेड ने एक ऐसा टावल बनाया है ना जिसमें कोई एक सिंगल केमिकल यूज़ नहीं होगा, इतना सॉफ्ट, इतना प्यारा सा टावल। और उसने क्या किया है, पेटेंट कर लिया है। मतलब कि वो जो टावल बनाया है वो टावल, उस तरह का टावल कोई और कंपनी नहीं बना सकती। अगर कोई और कंपनी बनाएगी तो उस पर कॉपीराइट क्लेम कर दिया जाएगा। तो उसने पेटेंट कर लिया है। और इस तरह के टावल बहुत ज़्यादा डिमांड है 5 स्टार होटल्स में, या फिर लगा लो पूरे आउट ऑफ कंट्री में इनका माल बहुत ज़्यादा एक्सपोर्ट होता है। तो काफ़ी बेस्ट है। बाकी देखो अभी जो बिडेन का क्या आ रहा है नया रूल वगैरह, एक्सपोर्ट इंपोर्ट पे क्या डिसीजन आ रही है, बजट पे में क्या होता है, टेक्सटाइल पर क्या नया रिपोर्ट निकल कर आता है, कुल मिला जुला के सब कुछ मैटर करता है अभी फेब मंथ में क्या होगा। चलिए होप करते हैं वीडियो आपको अच्छा लगा। अगर वीडियो अच्छा लगा यार चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। Thank you guys, thanks for watching this video.